Vitrectomy surgery पर्दे की बीमारियों से डील करने का आज की डेट में सबसे अच्छा तरीका है। बहुत सारी पर्दे की ऐसी बीमारियां होती हैं जिसमें हमें SURGERY करनी पड़ती है और आज की डेट में मोर देन 90%, 95% केसेस में हम vitrectomy surgery का ही आ, सहारा लेते हैं। कैसे होती है vitrectomy surgery, आज हम इसी के बारे में समझेंगे। नमस्ते, मैं हूं Dr Sumeet Agrawal और आप देख रहे हैं EyeHealthForYou, जहां आपको मिलती है एकदम सिंपल लैंग्वेज में आंखों से जुड़ी सारी जानकारी। आ, पर्दे की SURGERY आज से कई सालों पहले जब शुरू हुई थी और आज की डेट में जो टेक्नोलॉजीज़ हम यूज़ करते हैं उनमें ज़मीन आसमान का फ़र्क आ गया है। शुरुआत में जब vitrectomy शुरू हुई थी, vitrectomy के पाइनियर्स जैसे कि रॉबर्ट मैकिमर और चार्ल्स शेपेंस और ये सब जो साइंटिस्ट, क्लिनिकल साइंटिस्ट थे, इन्होंने सोचा भी नहीं होगा कि vitrectomy surgery आज की डेट में इतनी ज़्यादा एडवांस हो जाएगी कि आजकल हम माइक्रो इंसिजन के ज़माने में हैं, जिसमें कि बहुत बार टाँके भी नहीं लगाने पड़ते हैं और बहुत कंफर्टेबल, बहुत फास्ट रिकवरी होती है। सो vitrectomy surgery जो हम करते हैं उसमें जो टेक्निक हम यूज़ करते हैं वो होती है MIVS, यानी कि माइक्रो इंसिजन या माइक्रो इन्वेजिव vitrectomy surgery. इसका मेजर एडवांटेज होता है कि इसमें हम आ, जो आँख के अंदर एंट्रीज बनाते हैं वो बहुत ही छोटी रहती है, वन मिलीमीटर से भी बहुत छोटा इसका इंसिजन साइज़ रहता है और इसमें हीलिंग बहुत फास्ट होती है एंड SURGERY की सेफ्टी बहुत अच्छी रहती है, कॉम्प्लिकेशंस होने के चांसेस बहुत बहुत कम रहते हैं एंड टाइम पे करी गई है अगर SURGERY, डिजीज़ प्रोसेस ज़्यादा बड़ा नहीं है, सो विजन भी बहुत अच्छा uh, इसमें रिकवरी होती है। सो uh, एक हम ब्रीफ में आज समझते हैं कि ये vitrectomy surgery MIVS technique से करी कैसे जाती है। तो MIVS technique में हम बेसिकली जो एंट्रीज बनाते हैं आँख के अंदर, मोस्ट कॉमनली तीन एंट्री हम बनाते हैं, तीन छोटे छोटे वन मिलीमीटर से भी छोटे इंसिजन्स बनाते हैं। ये हम बनाते हैं आँख के वाइट वाले पार्ट में। वाइट वाला पार्ट जो होता है उसे हम कहते हैं स्क्लेरा, और हम जो ब्लैक वाला पार्ट है जो cornea, उससे कुछ एक फिक्स डिस्टेंस पे, यूजुअली तीन से चार मिलीमीटर के डिस्टेंस पे हम तीन एंट्रीज बनाते हैं। आ, ये जो एंट्रीज होती हैं ट्रोकार कैनुला सिस्टम से बनाते हैं। इसमें आ, मतलब कि जैसे कि लैप्रोस्कोपिक SURGERY आजकल आ, करी जाती है पेट के लिए, उसमें हम बहुत छोटे छोटे इंसिजन्स बनाते हैं और उसके अंदर एक ट्रोकार एक डिवाइस होता है जो उसके अंदर इंसिजन को खुला रखता है और उसके थ्रू हमारे जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं अंदर बाहर आसानी से बार बार जा सकते हैं। सो, ये ट्रोकार कैनुला सिस्टम बहुत ही सेफ़ रहता है, retina में डैमेज होने का चांस बहुत कम रहता है और ये इंस्ट्रूमेंट्स को भी अंदर बाहर आसानी से जाने देता है। सो, तीन ऐसे एंट्रीज बनाते हैं। पहली एंट्री से तो हम आँख के अंदर कंटिन्यूस एक बैलेंस सॉल्ट सोल्यूशन, स्पेशल तरह का एक फ्लूइड होता है, उसका हम फ्लो मेंटेन रखते हैं। ये फ्लो मेंटेन रखना ज़रूरी है क्योंकि हम आँख का प्रेशर मेंटेन रखना चाहते हैं। ये सोल्यूशन जो है जो भी हम मशीन यूज़ कर रहे हैं उससे कनेक्टेड रहता है और उसके थ्रू कंटिन्यूस एक आँख के अंदर फ्लो मेंटेन रहता है फ्लूइड का। दूसरा जो इंसिजन हम यूज़ करते हैं वो यूज़ करते हैं एंडो इल्यूमिनेटर का। एंडो इल्यूमिनेटर क्या होता है? ये होता है एक पाइप होता है जिसके अंदर एंडो स्कोपिक तरह से लाइट जाती है और ये जो लाइट है ये आ, अंदर हमें विजुअलाइजेशन में हेल्प करती है और अंदर जो भी हम चीज़ें कर रहे हैं वो प्रॉपर लाइटिंग में करें जिससे कि हमें सर्जन को प्रॉपरली दिखाई दे। और तीसरा जो इंस्ट्रूमेंट हम मोस्ट कॉमनली यूज़ करते हैं जो तीसरी एंट्री से अंदर जाता है उसे हम कहते हैं विट्रस कटर। विट्रस कटर आज की डेट में बहुत ज़्यादा एडवांस फॉर्म में हमारे पास आए हैं और एक बार में इनका जो कट रेट है, जो मतलब पर मिनट का कट रेट होता है वो टेन थाउजेंड से लेके ट्वेंटी थाउजेंड कट्स पर मिनट ये कट करता है विट्रस को। और साथ के साथ में इसमें वैक्यूम भी होता है जिससे कि कट विट्रस को हम एस्पिरेट भी कर सकें। और इनका आजकल इतना सोफिस्टिकेशन है इनका डिज़ाइन में, इनके इनके कॉन्फ़िगरेशन में कि हम पर्दे के बिल्कुल पास जाके भी, retina के बिल्कुल पास जाके भी ट्रीटमेंट कर सकते हैं। और ये सिर्फ जो डिजीज़ वाला पार्ट है उसी पे काम करता है, पर्दे के ऊपर डैमेज होने का चांस लगभग नेग्लिजिबल रहता है। सो विट्रस कटर्स बहुत अच्छे आ, हमारे पास आजकल अवेलेबल है। आ, जो हम प्रेफर करते हैं विट्रस कटर्स वो एल्कॉन कंपनी का कॉन्स्टलेशन सिस्टम हम यूज़ करते हैं और उसी के हम इंस्ट्रूमेंट्स प्रेफर करते हैं। कोई फाइनेंशियल इंटरेस्ट नहीं है मेरा, बट ये बहुत ही कंफर्टेबल और बहुत ही एक्यूरेट प्रिसाइज मशीन है जो कि हेल्प करती है हमें SURGERY में मिनिमम टू मिनिमम कॉम्प्लिकेशंस रखने में और मैक्सिमम अच्छे रिजल्ट्स देने में। आ, इसके अलावा कुछ और इंस्ट्रूमेंट्स भी हम यूज़ करते हैं डिपेंडिंग ऑन क्या स्टेप्स हम कर रहे हैं, जैसे कि इंटरनल लिमिटिंग मेम्ब्रेन फोर्सेप्स रहते हैं, I L M forceps जिसे हम यूज़ करते हैं। पर्दे के ऊपर बहुत फाइन मेम्ब्रेन होती है एक इंटरनल लिमिटिंग मेम्ब्रेन, उसको पील करने में मैक्स ग्रिप फोर्सेप्स यूज़ करते हैं। आँख के अंदर अगर पर्दे के ऊपर मेम्ब्रेन्स बनी हुई है उन मेम्ब्रेन्स को पील करना है तो ऐसे बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं जो हम MIVS में यूज़ करते हैं। एंडोकॉटरी यूज़ करते हैं। एंडोकॉटरी मतलब आँख के अंदर यदि SURGERY के दौरान ब्लीडिंग हो रही है तो ब्लीडिंग को रोकने के लिए कॉटरी रहती है जो इलेक्ट्रोकॉटरी के फॉर्म में काम करती है। सो, इस तरह MIVS टेक्निक में हम तीन एंट्रीज बनाते हैं और तीनों में क्या क्या इंस्ट्रूमेंट्स चाहते हैं वो हमने समझा। फिर इसमें आ, जो हम स्टेप्स फॉलो करते हैं MIVS के, ब्रीफ मैं आपको बताऊंगा कि हम क्या एक ब्रॉड स्टेप्स फॉलो करते हैं। तो हम विट्रस जेल को बेसिकली सबसे पहले क्लियर करते हैं। उसमें हम विट्रस का आगे वाला पार्ट एंटीरियर विट्रस, फिर उसका पीछे वाला पार्ट कोर विट्रस, इसको सबसे पहले क्लियर करते हैं। आ, फिर इसके बाद आ, हम जो जेल का बचा हुआ पार्ट है जो पर्दे के पास है उसको हम पर्दे से सेपरेट करते हैं। इसे हम कहते हैं PVD यानी पोस्टीरियर विट्रस डिटैचमेंट। PVD एक बार इंड्यूस करने के बाद जो बचा हुआ जेल है उसे रिमूव करना बहुत आसान हो जाता है और उसको हम आ, पूरी तरह से क्लियर कर देते हैं। आ, और इसके बाद हम पर्दे के ऊपर यदि कोई झिल्लियाँ हैं, पर्दा में कोई मेम्ब्रेन्स हैं, उनको साफ़ करते हैं। फिर पर्दे में बेसिक प्रॉब्लम क्या थी, आ, पर्दे में ट्रैक्शनल डिटैचमेंट था, मैक्यूलर होल था, उसके हिसाब से आगे के स्टेप्स हमारे अलग अलग रहते हैं। यदि मैक्यूलर होल है तो हम इंटरनल लिमिटिंग मेम्ब्रेन को पील कर देते हैं। यदि पर्दे में डिटैचमेंट है तो पर्दे को हम वापस अपनी जगह अटैच करते हैं। उसके लिए हम फ्लूइड एयर एक्सचेंज का यूज़ करते हैं। फ्लूइड एयर एक्सचेंज यानी कि आँख के अंदर का जो पानी है, पर्दे के पीछे का जो पानी है, उसे हम सक आउट कर लेते हैं और उसकी जगह स्पेशल तरह की एक एयर आ जाती है उसमें, जो कि पर्दे को अपनी जगह पूरा सेट कर देती है। फिर उसके बाद हम लेज़र करते हैं पर्दे का। लेज़र आजकल एंडो लेज़र प्रोब्स आते हैं जिससे आँख के अंदर जाके हम एंडोस्कोपिक तरीके से लेज़र कर सकते हैं, बहुत अच्छे से कर सकते हैं और एक ही सिटिंग में पूरा लेज़र कंप्लीट हो जाता है। एंड नॉर्मल जो हम OPD में बिठा के लेज़र करते हैं उससे almost double the amount of laser हम कर पाते हैं एंडो लेज़र माध्यम से। और फिर इसके बाद हम देखते हैं कि आँख के अंदर गैस डालना है या ऑयल डालना है या एयर डालनी है, डिपेंडिंग कि अंदर की सिचुएशन कैसी है। सो, ये एक ब्रीफ में मैंने आपको बताया कि MIVS टेक्निक कैसे करी जाती है, vitrectomy surgery कैसे होती है और उसमें क्या क्या स्टेप्स हम फॉलो करते हैं। उम्मीद है इससे आपको फ़ायदा हुआ होगा। कमेंट सेक्शन में ज़रूर डालें अपने आंखों से रिलेटेड सारे सवाल, ताकि मैं दे सकूं उनके जवाब। अच्छा देखिए, अच्छे से देखिए। धन्यवाद, नमस्ते।